Everyone, welcome to the study concept. MPPSC की स्पेशल टॉपिक की इस एमसीक्यू सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। और ये नवीन पाठ्यक्रम, जो नया पाठ्यक्रम बनाया, नया सिलेबस आया mppsc का, उसमें राज्य लोक सेवा आयोग जो टॉपिक जुड़ा है उस पर पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न का ये सेकंड वीडियो है। इससे पहले मैं पहला वीडियो ला चुका हूँ जिसमें कि वो सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज में लेके आया था जो कि एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, जो कि MPPSC 2020 अभी अप्रैल में होने वाली हैं। तो ये भी सेकंड वीडियो है जिसमें कि अगले मैं 15 क्वेश्चंस लेके आया हूँ, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना, और राज्य लोक सेवा आयोग पर पूरे जुड़े हुए क्वेश्चन हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिए साथ में, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जिससे कि अन्य वो सारे परीक्षार्थी जो कि MPPSC 2020 की तैयारी कर रहे हैं और वो आ, ये सारे क्वेश्चंस को ज़रूर देखेंगे और ज़रूर देखें, और साथ ही साथ में वीडियो को लाइक और शेयर भी करें, और वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। और लगातार मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट आप सब्सक्राइब कर लीजिए ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले और लगातार आप मेरे सारे वीडियोस देख पाएंगे। चलिए शुरू करता हूँ ये 15 क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट राज्य लोक सेवा आयोग से। वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। लीजिए आ गया पहला प्रश्न आपके सामने, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की स्थापना किस तिथि को की गई थी? ऑप्शन आपके सामने है, 1 नवंबर 1956, एक नवंबर उन-, एक अक्टूबर 1956, 15 अगस्त 1956 या फिर 26 जनवरी 1956 को। तो इसका जो सही विकल्प है वो क्या है? तो वो है 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी। जिस दिन मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी, मध्य प्रदेश का गठन हुआ था, उसी दिन मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की भी स्थापना की गई थी। और वैसे लोक सेवा आयोग ब्रिटिश काल के दौरान ही शुरू हो गया था, ठीक है ना। उस समय रॉयल लोक सेवा आयोग था, रॉयल, रॉयल कमीशन ने इसको, इसकी संस्तुति की थी और उसके बाद में इसका, इस पर पूरा का पूरा ये आयोग बना था। ये कब बना था? 1923 में। उसके बाद में फिर संघ लोक सेवा आयोग बना, जो कि कब बना था? संघ लोक सेवा आयोग, जिसको भारतीय अधिनियम संघीय लोक सेवा आयोग के नाम से जानते हैं, ये 1935 में बना फिर, ठीक है। उसके बाद में 1950 में, ठीक है ना, इसका नाम बदलकर संघ लोक सेवा आयोग कर दिया गया, ठीक है, संघ लोक सेवा आयोग कर दिया गया, ठीक है। और मध्य प्रदेश का जो बना वो कब बना? वो बना 1956 को, जब मध्य प्रदेश का गठन किया गया था। तो ये सारे फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। मैंने संघ लोक सेवा आयोग के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे उसमें भी मैंने ये सारे पॉइंट्स रखे हुए हैं और उसमें संघ लोक सेवा आयोग से जुड़े हुए सारे क्वेश्चंस रखे हैं और ये राज्य लोक सेवा आयोग से जुड़े हुए हैं। तो इसको भी देखिए और उस वीडियो को भी आप जरूर देखिएगा, वो भी प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, तो वहां से आप उसको क्लिक करके उसको देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का जो मुख्यालय है वो इनमें से किस शहर में स्थित है? भोपाल में, जबलपुर में, इंदौर में या फिर ग्वालियर में? तो सभी लोग जानते हैं बिल्कुल definitely everyone know about Indore में स्थित है, मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर, वहां पर मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का मुख्यालय स्थित है। और संघ लोक सेवा आयोग का मुख्यालय वो भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का प्रावधान संविधान के किस भाग में किया गया है? भाग 12, भाग 14, भाग 14 आ या फिर भाग 15। तो इसका जो सही विकल्प क्या है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है भाग 14। भाग 14 में इसका प्रावधान किया गया है और संघ लोक सेवा आयोग का भी प्रावधान भाग 14 में ही किया गया है। तो this is the correct answer. ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न आ गया, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को किन तरीके से पदाच्युत यानी कि पद से हटाया जा सकता है? इस्तीफा दें, सिद्ध कदाचार, दिवालिया या फिर संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य के रूप में चयन के पश्चात। इसमें से कौन से कूट सही है ये अपने को बताना है। तो बताइए इसमें से कौन सा सही है? तो इसका जो विकल्प सा है वो बिल्कुल सही है, यानी कि ऊपर दिए हुए तीन विकल्प बिल्कुल सही है, यानी कि इस्तीफा वो स्वयं दे सकते हैं, कदाचार सिद्ध हो या फिर वो दिवालिया हो, तब उनको उनके अध्यक्ष और सदस्यों को उनके पद से हटाया जा सकता है। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो इसमें से ऑप्शंस में से कौन सा सही है? अनुच्छेद 312, 315, 316 या फिर 317। तो किस आर्टिकल के तहत मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग का गठन किया गया, संविधान के किस आर्टिकल में लिखा हुआ है ये? तो इसका जो सही उत्तर है वो आर्टिकल 315, आर्टिकल 315 के तहत ये गठन किया गया है, चाहे वो मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग हो या फिर संघ लोक सेवा आयोग, दोनों का विकल्प इसी में है। ठीक है, अनुच्छेद 315 में। अगला प्रश्न आ गया, निम्न में से किस मामले में राज्य लोक सेवा आयोग से परामर्श नहीं लिया जाता? सिविल सेवा की भर्ती की पद्धति पर, सिविल सेवा की नियुक्ति के अनुसरण किए जाने के सिद्धांतों पर, या फिर सिविल सेवा की पदोन्नति एवं एक सेवा से दूसरी सेवा में स्थानांतरण और अनुसरण करने के सिद्धांत पर, या फिर सिविल सेवाओं के स्थानांतरण पर। तो इसमें से सही विकल्प कौन सा है जिस पर कि परामर्श नहीं लिया जाता? तो वो है सिविल सेवा के जितने भी अधिकारी होते हैं उनका अगर ट्रांसफर होता है तो उसमें परामर्श नहीं लिया जाता। बाकी ये तीनों सही हैं, all these three are correct. ठीक है, अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग, जिसको कि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष, ठीक है ना, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग या फिर राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है? अनुच्छेद 315, अनुच्छेद 317, अनुच्छेद 316 या फिर अनुच्छेद 317। तो इसका जो सही विकल्प क्या है? तो इसका सही विकल्प है बा अनुच्छेद 316 के अंतर्गत अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है, ठीक है ना, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग या फिर राज्य लोक सेवा आयोग के अधीन में, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा, राज्यपाल के द्वारा, अध्यक्ष लोक सेवा आयोग के द्वारा या फिर अध्यक्ष ये संघ लोक सेवा आयोग या फिर राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा। तो इसका जो सही विकल्प है वो है राज्यपाल, क्योंकि राज्यपाल ही सदस्य और अध्यक्षों की नियुक्ति करता है राज्यों में, और केंद्र में राष्ट्रपति के द्वारा अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? अभी मैं बता चुका हूं आपको, बिल्कुल आप इसमें से बता सकते हैं। तो इसमें से विकल्प कौन सा सही है? तो इसका है सा विकल्प, राज्यपाल के द्वारा, राज्य में राज्यपाल और केंद्र में राष्ट्रपति, ठीक है। आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, Unacademy आपके लिए लाया है Unacademy Summit 2.0 in association with the Hindu group. इस समिट में बहुत सी ऐसी हस्तियां हैं जो आपको गाइड करेंगी आईएएस एग्जाम्स क्रैक करने में, जैसे कि Kailash Satyarthi, Nobel Prize laureate, Deepak Gupta, former chairman of UPSC, Jayesh Ranjan, principal secretary INC and IT Telangana government, Durga Shakti deputy secretary, doctor Ajit Ranade chief economist Aditya Birla group, Farhan Roshan Periya senior anchor public broadcaster, Parveen Kaswan IFS officer, और साथ में उपस्थित रहेंगे Unacademy के बेस्ट एजुकेटर्स जो कि आपको Unacademy पर पढ़ाते हैं। जो भी बच्चे सिविल सर्विसेज की एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनको यह समिट जो दो दिन का है जरूर अटेंड करना चाहिए। यह समिट से आपको काफ़ी फायदे मिलेंगे, जैसे कि आपको ट्रिक बताए जाएंगे एग्जाम क्रैक करने के लिए। जिन्होंने एग्जाम पहले निकाला है वो आपके एग्जाम से जुड़े हुए हर सवाल का जवाब देंगे। आपको रैंकर्स की तैयारी करने में आपको तरीके बताए जाएंगे।
आईएएस ऑफिसर की जिंदगी को और गहराई से जानने का आपको मौका मिलेगा और भी बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। इस दो दिन की इवेंट में क्या-क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। 70% वक्ता, 20 टॉक एंड डिस्कशन सेशन, 32 हैंड्स ऑन वर्कशॉप। और इस समिट के लिए आपको कहीं भी नहीं जाना है, यह पूरा समिट ऑनलाइन होगा। आपके मन में कई सवाल होंगे, जैसे इसकी रजिस्ट्रेशन की फीस क्या रहेगी, तो मैं आपको बता देता हूं, इसकी रजिस्ट्रेशन की फीस नहीं है, बस आपको एडवांस में रजिस्टर जरूर करना है। क्या मैं सारे सेशन अटेंड कर सकता हूं? हाँ बिल्कुल, आप सारे सेशन अटेंड कर सकते हैं, बट कुछ सेशन पैरेलली भी चलेंगे। इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं? तो ये समिट सबके लिए खुला है। क्या कोई स्पेशल सेशन हमारे लिए, हमारे सवालों के लिए भी खुला है? जी हाँ, आपके सवालों के लिए भी महत्व दिया जाएगा और स्पीकर द्वारा सेशन के अंत में आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। इस सेशन के लिए हम रजिस्टर कैसे करें? तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी हुई है, वहां से आप क्लिक करके इस पूरे समिट के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। तो आज ही रजिस्टर कीजिए और जब रजिस्टर करें तो मेरा कोड लगाना मत भूलिएगा। मेरा कोड है HARDYALKUSHWAHA, जो कि कैपिटल लेटर में नीचे लिखा हुआ है। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष इनमें से कौन है, ये बताना है इसमें। तो DV Rege, H C Seth, S P Musran या फिर एम पी श्रीवास्तव। तो इसका जो सही विकल्प है वो है डीवी रेगे। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के ये प्रथम अध्यक्ष थे। ठीक है, अगला प्रश्न आ गया, राज्य लोक सेवा आयोग से संबंधित जो अनुच्छेद हैं वो कौन से हैं? अनुच्छेद 308 से लेकर अनुच्छेद 314 तक, या फिर अनुच्छेद 324 से 329 तक, या अनुच्छेद 315 से 323, या अनुच्छेद 338 से 338 खा तक। तो इसका जो सही विकल्प है वो कौन सा है? तो वो है अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक। इसमें मध्य प्रदेश लोक सेवा मतलब राज्य लोक सेवा आयोग साथ में संघ लोक सेवा आयोग, ठीक है ना, दोनों का प्रावधान है, ठीक है ना, दोनों के लिए बिल्कुल एक समान अनुच्छेद है। बस बात अलग है कि इस ये राज्यों के लिए है और वो ये केंद्र के लिए है, संघ लोक सेवा आयोग। ठीक है, तो आर्टिकल सेम है दोनों के लिए। अगला प्रश्न आ गया, किस अनुच्छेद के तहत राज्य लो, लोक सेवा आयोग अपना प्रतिवेदन राज्यपाल को सौंपता है? तो अनुच्छेद कौन सा? अनुच्छेद 319, 320, 322 या 323। तो इसका जो सही विकल्प है वो है आर्टिकल 323 के तहत राज्य लोक सेवा आयोग अपना प्रतिवेदन राज्यपाल को सौंपता है, क्योंकि राज्यपाल ही नियुक्ति करते हैं अध्यक्ष और जो सदस्य होते हैं उनकी, तो इनका जो प्रतिवेदन होता है वो वो प्रतिवेदन भी राज्यपाल के प्रति बनता है, तो राज्यपाल को ही सौंपा जाता है। अगला प्रश्न आ गया, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का जो कार्यकाल है वो कितना निर्धारित किया गया है? पांच वर्ष या साठ वर्ष की आयु, छह वर्ष या साठ वर्ष की आयु, पांच वर्ष या बासठ वर्ष की आयु, छह वर्ष या फिर बासठ वर्ष की आयु, जो पहले हो जाए। तो इसका जो सही विकल्प कौन सा है? तो वो है छह वर्ष और बासठ वर्ष की आयु, जो भी पहले होता है उसके बाद में अध्यक्ष का कार्यकाल समाप्त हो जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना निर्धारित किया गया है? तो ये ऑप्शन आपके सामने है। तो इसमें भी वही विकल्प है जो कि अध्यक्ष के लिए, यानी कि अध्यक्ष और सदस्यों का जो कार्यकाल है वो बिल्कुल एक समान होता है। अध्यक्ष भी छह वर्ष या फिर बासठ वर्ष तक की आयु तक रहता है, या फिर जो सदस्य होते हैं वो भी छह वर्ष या फिर बासठ वर्ष जो भी पहले पूर्ण हो जाए उनका कार्यकाल खत्म हो जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न आ गया, राज्य लोक सेवा आयोग एक क्या है? ये नियामक संगठन है, वैधानिक संगठन है, संसदीय अध्यादेश से स्थापित है या फिर संवैधानिक संगठन है? इसका जो सही विकल्प है वो क्या है? तो वो है संवैधानिक संगठन। राज्य लोक सेवा आयोग है या फिर संघ लोक सेवा आयोग, दोनों ही संवैधानिक संगठन है। तो ये थे टोटल पंद्रह क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, आपका कमेंट मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ में वीडियो को आप लाइक भी करें और वीडियो को शेयर करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा परीक्षार्थी मेरे इस पर्टिकुलर स्पेशल टॉपिक वाली सीरीज से जुड़ पाएँ। और लगातार देखने के लिए मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट सब्सक्राइब कर लें, वो भी ऑल नोटिफिकेशन के साथ में। ध्यान रहे, ऑल का रेडियो बटन क्लिक करने के बाद ही आपको सब्सक्राइब का बटन क्लिक करना है, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे और लगातार आप मेरे सारे वीडियोस देख पाएंगे। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। लगातार देखने के लिए मेरा चैनल ट्यून कीजिए और प्लेलिस्ट से वो सारे वीडियो देखिए जो कि आपके जीके के लिए इंपॉर्टेंट है। तो जय हिंद, जय भारत।